तो ये हमारे पास पेशेंट आए हैं गुजरात से। 2 दिन इन्होंने हमारी वेट की है, इसलिए क्योंकि हमारे इमरजेंसी में थे और आज स्ट्राइक भी है। इनके क्वेश्चंस बहुत ही सिंपल और इनोसेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये बहुत अच्छे डांसर हैं। इन्होंने हमसे पूछा, कौन सा हाथ है आपका?
ये वाला।
इन्होंने हमसे हाथ पूछा, सर जैसे उंगलियां मोड़ो, पूरी पूरी मोड़ो उंगलियां, ठीक है, कि सर ये उंगली हमारी मुड़ नहीं रही है और सर मेरे जितने भी आसपास के डांसर हैं उनको देखकर मुझे अपने आप को बहुत ही अच्छा ऐसा लगता है कि कोई मेरी उंगली मोड़ दे और मैं ठीक हो जाऊं तो मेरा सारा काम अच्छा होने लग जाए लाइफ का। तो ऐसे पेशेंट जिनको ऐसी चोट लगती है और इमीडिएटली चोट लगती है और आपसे दूर होते हैं, तो वो जब हमारे वीडियो देखते हैं तो उनको लगता है कि काश अमित मित्तल के पास आएँ। लेकिन ऐसे लोगों के जो घर वाले होते हैं वो उनको कहते हैं नहीं नहीं इतनी दूर क्यों जाना है, गुजरात में दिखा लो, ये कर लो। और ऐसे ही इसके साथ हो रहा है, इसको बार बार बोला जा रहा है कि वहीं दिखा लो।
फैमिली वाले सब लोग।
पूरी फैमिली इनको ये बोल रही है कि वहीं कर लो, वहीं ऑपरेशन करा लो, इतनी दूर नहीं जाना। लेकिन इस बच्चे ने अपने सपोर्ट के ऊपर, अपने बलबूते और अपने पापा जी के साथ अगेंस्ट अपनी फैमिली के मेरे पास आए हैं और आज मेरे से काफ़ी खुश हैं। और मैंने इनको जब बताया, कभी ऑपरेशन बताया, कभी बताया ऑपरेशन मत कराओ, कभी बताया कि ऑपरेशन कराओ से ये एडवांटेज है, डिसएडवांटेज है, और इन the end जो हम आए हैं वो इस चीज़ में आए हैं कि अभी ऑपरेशन नहीं करना है। ये ऑपरेशन क्यों नहीं करना है? क्योंकि इनके जो क्वेश्चंस थे वो ये थे कि सर मेरे को इसमें दिक्कत ये आ रही है कि मैं जब दूसरों को देखता हूँ तो मैं अपनी डांस की कला जो मेरे को अच्छा आता है, जो मैं सेलिब्रिटी से सीखता हूँ और जितने भी वेडिंग होते हैं उनमें सिखाता हूँ, तो मैं वो कर नहीं पा रहा हूँ। तो इसकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो इस चीज़ के लिए है कि इस चोट के कारण इसकी ब्रेन इफेक्ट हो गया है और ये चीज़ को अच्छे से एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है क्योंकि दूसरों से कंपेयर कर रहा है। तो ऐसे पेशेंट का अगर मैं ऑपरेशन कर दूंगा तो वो 100% ख़राब हो जाएगा। क्यों ख़राब हो जाएगा? क्योंकि चाहे मैं इसको कितना भी ठीक कर दूँ, ये 100% ऐसा नहीं आ सकता, पूरा ऐसा नहीं आ सकता। तो ये फिर भी अपने आप को फिर दूसरों के कंपैरिजन में करके क्या सोचेगा कि मैं अच्छा नहीं हुआ। जब मैंने इसे पूछा ऐसा कौन सा काम नहीं कर सकते सर, मैं सारा काम कर पा रहा हूँ, लेकिन सर ये मेरे को अच्छा नहीं लगता, मुड़ती नहीं है। तब मैंने कहा ठीक है ओके, मैं आपका एक्सरे देखूंगा, सीटी स्कैन करूंगा, लाइव एक्सरे करूंगा। वो सब मैंने इनके करे। इन्होंने विदाउट एनी क्वेश्चन पूछे वो सारे एक्सरे और सीटी स्कैन मुझसे कराए। जब मैंने वो देखे तो आप इसको पास में लाकर देखो तो जैसे ही बोन है, जैसे हम इसको यहाँ से कट कर देते हैं तो यहाँ से बोन बिल्कुल सर्कुलर में दिख रही है, बिल्कुल सर्कल में दिख रही है। लेकिन जैसे ही उस एरिया जॉइंट पर जाता हूँ तो ये देखो कैसी उबड़ खाबड़ टेढ़ी होने लग गई है, ये उबड़ खाबड़ टेढ़ी होने लग गई है, ये पूरा सर्कल नहीं है। फिर उसके जैसे नीचे आता हूँ तो फिर सर्कल में होने लग गई है। तो जो सर्कल वाला एरिया वो बिल्कुल ठीक है और जो जॉइंट वाला एरिया है वो उबड़ खाबड़ हो गया है। फिर ऊपर वाला एरिया फिर नॉर्मल हो गया है। और जैसे ही मैं इसको साइड से देखता हूँ उंगली को ऐसे, तो जो ये ऊपर की बोन है ये बिल्कुल ठीक है और जो नीचे की बोन है फिर ये इसमें उबड़ खाबड़ होगी और जो ये सरफेस ऐसा है ये उखड़ कर यहाँ पर आगे आ गया है और इनको काफ़ी इधर आ जाइए।
और इनको कितने 4 महीने हो गए और इनको 4.5 महीने हो गए ऐसी चोट को।
हाँ, 4.5।
अब इनको मैं 100% ठीक कर सकता हूँ, लेकिन उसके बाद भी ये हाथ वैसा नहीं हो सकता। और इनकी जो अंडरस्टैंडिंग है कि उसके बाद ही दूसरों को कंपेयर करें तो इनका हाथ अच्छा हो जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन ऐसे लोग जो कि स्पोर्ट्स पर्सन वाले होते हैं उनका हम ये ऑपरेशन 100% करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि उनके लिए अंडरस्टैंडिंग पावर और बहुत ज़रूरी है। इनकी सारी पावर वावर चीज़ें हैं। और ये जब मैंने इनको कहा मेरे हाथ को पकड़ो तो ऐसे देखने में ठीक कर पा रहे हैं। तो जो एक जो डांसर होता है वो जब कोई भी पोल को पकड़ता है या किसी चीज़ का सपोर्ट लेता है तो वो इनका सपोर्ट ऑलरेडी है साथ में। जब हाथ को किसी चीज़ को डांसर ऐसे करके रखता है, देखो दिखाओ जैसे, तो डांसर ऐसे जब डांस करता है तब भी ये चीज़ इनकी पूरी अच्छे से हो रही है और ये इनको तकलीफ़ नहीं दे रही है। डांसर कभी भी कोई चीज़ को ऐसे ऐसे चीज़ के नहीं पकड़ता या किसी चीज़ को ऐसे करके नहीं पकड़ता। डांसर किसी भी चीज़ को बड़ी सी चीज़ को करके डांस करके पकड़ता है, किसी का हाथ पकड़ता है, ऐसे करके ही डांस करता है। उसमें अपीयरेंस एबनॉर्मल नहीं है इनकी, इसलिए मैं इनका ऑपरेशन नहीं कर रहा हूँ। क्योंकि ऑपरेशन कर कर मैं इसकी जॉइंट को अगर पेनफुल कर दिया और उतना अच्छा नहीं कर पाया जितना अच्छा, क्योंकि जॉइंट 4 महीने पुराना हो गया है, तो मैंने इनके साथ एक बहुत गलत किया। ये बिल्कुल रेडी थे, सर जितने ही पैसे लग जाए हमें आपसे ऑपरेशन कराना है। तो ऐसे डॉक्टर जो कि सिर्फ एक्सरे और उसको देखकर ऑपरेशन करते हैं, तो ऐसे लोगों से ऑपरेशन नहीं कराना चाहिए। पेशेंट की अंडरस्टैंडिंग उनकी समझ कर और तभी ऑपरेशन कराना चाहिए। इनको मैंने ये कहा है कि आप जाओ अपने जॉब पर और अपना डांस करो और पूरा सीखने की कोशिश करो और सब चीज़ें करो, और फिर मुझे मैसेज करना है कि कौन सी ऐसी चीज़ें तकलीफ़ हो रही है जो तुम्हें तंग, जिसके कारण तुम्हारी वो डांस वाला परफॉर्मेंस अफेक्ट हो रहा है, तभी मैं आपका ऑपरेशन करूँगा। और आप उस चीज़ के लिए जितना लेट थे वो ऑलरेडी लेट हो चुके हो, जो भी नेक्स्ट प्रोसीजर होगा उसके लिए आप लेट नहीं हो, इसलिए आप बिल्कुल रिलैक्स करो और आपको ऑपरेशन अभी कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये आप सब लोगों के लिए जिनको भी जॉइंट की इंजरी हो जाती है उसको इमीडिएटली हमारे पास या एक्सपर्ट के पास आना चाहिए, जिससे उसी टाइम जितना बेस्ट हो सकता है उतना हम बेस्ट कर सकें। इनका जो ऑपरेशन हुआ था वो सिंपल, कोई ऑपरेशन नहीं हुआ था, सिर्फ प्लास्टर या स्ट्रैपिंग कर दी गई थी क्योंकि जॉइंट इंजर्ड हो गया था। ज़्यादातर ऐसा ही ट्रीटमेंट होता है। तो आप सब लोग इस चीज़ के वीडियो के माध्यम से जो मैं सिखाना चाहता था वो मैं आपको इस पेशेंट के द्वारा बताया। अब इस पेशेंट से पूछते हैं, सर ये हमसे ये चीज़ जो हमने इसको बताई है इससे समझकर खुश है, अनसेटिस्फाइड है, क्या है, ये चीज़ हमसे फ़ोन से पता कर सकता था नहीं कर सकता था? सर बताओ।
पहले तो लगा कि नहीं नहीं जाना है, फिर सबको लगा, वीडियो देख के लगा कि नहीं एक बार तो जाना चाहिए। फिर सबसे लड़ झगड़ के हम यहाँ आ गए और सर से बात की। बात के पहले तो ऐसा लगा कि क्या होगा, टेंशन बहुत थी। फिर जब बात कर ली सर से तो फिर ऐसा लगा कि नहीं अब हो जाएगा। वो एक होता है ना कि बूस्ट हो गया मेरा, मोटिवेशन मिल गया कि नहीं मैं भी करूँगा ऐसा कुछ। और बढ़िया है, मतलब सर सब अच्छे से समझाते हैं कि जिस पेशेंट के लिए जो सही रहेगा वही सर समझाएंगे, हमारा जैसा नहीं है। वहाँ पे ऐसे बोलते हैं कि हो जाएगा हो जाएगा, फिर 6 महीने कर देते हैं ऐसे।
आपने यहाँ पे किस किस टाइप के पेशेंट देखे पिछले 1-2 दिन में?
हाथ कटा हुआ था, वो सर ने अभी किया उसका, फिर हाथ का ही है मतलब सब है यहाँ पे।
कहाँ कहाँ की जगह के पेशेंट देख लिए आपने?
आसाम से आते हैं, हरियाणा से आते हैं, बहुत दूर दूर से आते हैं।
मतलब सब देख लिए ना आपने?
हाँ हाँ, वही वही है।
जैसा उसमें दिखा रहे हैं वैसे वैसे ही हैं या अलग हैं?
मैं तो कह रहा नहीं, बिल्कुल नहीं डरना चाहिए।
किसी को हमसे आने से डरना चाहिए?
अगर कोई भी चोट लगे तो पहले मित्तल सर से बात कर लो पहले, अपने आजू बाजू के से पहले, मतलब सर बहुत ही ट्रस्टेड है पहले तो, मतलब ट्रस्ट करो।
गुड, ठीक है। अच्छा, अब तुम डांस करोगे?
हाँ बढ़िया
हाँ, और विदाउट ऑपरेशन सारा काम कर पाओगे?
कर लूँगा अभी, श्योर मैं।
श्योर? 100%
2000% में मोटिवेशन हो गया वो आपके पास आकर अब।
क्लियर?
हाँ क्लियर।
आप अपने बारे में बता दो कि आप क्या बनना चाहते हो, आप क्या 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 करते हो आप?
मैं पहले स्पोर्ट्स खेलता था, क्रिकेट खेलता था, उसमें ही बॉल लग गई। उसके पहले मैं डांस सिखाता था सबको, मतलब अपने स्ट्रीट में, मतलब गुजरात में। तो वहाँ से मुझे ये लग गई, तब से 4 महीने से सब बंद है मतलब।
ठीक, ओके। तो मैंने इसकी लाइफ में काफ़ी चेंज कर दिया है। मैं चाहता हूँ आप भी अपने आसपास के लोगों की लाइफ में चेंज करें, अपना जो भी काम कर रहे हैं उसमें एक्सपर्ट तरीके से विदाउट एनी बायस ट्रीटमेंट करें।
बहुत।
नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, मित्तल हैंड माइक्रोसर्जरी सेंटर में आपका स्वागत है। ये वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि अगर आप डॉक्टर अमित मित्तल को जयपुर आकर दिखाना चाहते हैं तो आप हमारे सेंटर पर कैसे आए। हमारा सेंटर जयपुर में है, जिसका एड्रेस 121 122 SR complex, Tagore Nagar चौराहा, DCM road, Jaipur, Rajasthan है। यदि आप किसी बस द्वारा आते हैं तो आपका depot Sindhi camp bus station होगा, जिसकी दूरी हमारे हॉस्पिटल से 20 मिनट्स 8.4 किलोमीटर है। यदि आप किसी रेल द्वारा आते हैं तो आपका स्टेशन जयपुर जंक्शन स्टेशन होगा, जिसकी दूरी हमारे हॉस्पिटल से 14 मिनट्स 7.4 किलोमीटर है। यदि आप प्लेन के माध्यम से आते हैं तो एयरपोर्ट से हमारे हॉस्पिटल की दूरी 9.5 km है। सभी प्लेटफॉर्म पर आपको टैक्सी, बाइक आदि की सुविधा मिल जाएगी, जैसे ओला, उबेर या लोकल टैक्सी। उसके माध्यम से आप यहां आ सकते हैं। अगर फिर भी आपको किसी प्रकार की समस्या आ रही है तो आप हमारे दिए गए हेल्पलाइन नंबर संपर्क कर सकते हैं, या आप गूगल पर डॉक्टर अमित मित्तल डाल के लोकेशन प्राप्त कर सकते हैं।